दोस्तो इस पूरी दुनिया में कई तरह की मसीने बनाई गई है जो अपनी बहतरीन खूबियों के लिए पूरी दुनिया में जानी जाती है दोस्तो मकडी की तरह दिखने वाली ला प्रिंसेस दुनिया की सबसे बड़ी मसीनों में से एक है इस मसीन की लंबाई 15 मीटर है और इसके भारी भरकम सरीर का वजन 37 तन है मकडी की तरह दिखने वाली यह मसीन दुनिया की एकलोती मसीन है और इस मसीन को फ्रांस की ला कमपनी ने बनाया है इस मसीन की सबसे खास बात यह है कि इसके सभी पैर अलग-अलग दिसा में काम करते हैं दोस्तो इस मसीन का निर्वान फ्रांस के नेंटस में किया गया था, जिसमें एश्टील और चिनार की लकणियों का इस्तमाल किया गया था, और इसको पूरी तरह तयार करने में लगबग एक साल का समय लगा था, दोस्तो इस मसीन को कंट्रोल करने के लिए 12 लोगों की आवश यह मचीन इतनी उची है कि किसी भी इमारत की पांचवी मंजिल को चूँ सकती है, यह मचीन सुरंग के अंदर मोजूद धोज पत्थर को भी आसानी से तोड़ सकती है, ऐसे मचीनों को केवल जपान में ही असेंबल किया जाता है, वर्तमान में इस मचीन का इस्तुमाल, अमेर बिजली पैदा करने वाली ये दुनिया की सबसे बड़ी मसीन है जो पानी के सताव पर उपर नीचे होते रहती है जिसके चलते हाई एनर्जी से प्रेसर बनने लगता है और इसमें लगा जेनरेटर तेजी से घूमकर लगबग 90 गिगावाट बिजली पैदा कर देता है तो द हावाई जहाज मानों इतिहास में बनाए गया आज तक का सबसे बड़ा हावाई जहाज है इस विमान की लंबाई 84 मीटर और इसके पंखो की लंबाई 88 मीटर है इसका कूल वजन 2,84,000 किलोगराम है इस विमान में 232 पहिये लगे होते हैं जो इसे सोप्ट लेंडिंग करान में मदद करते हैं यह विमान 19 purity में सोव्यत य्उणियन के एंटो नुवा डिजाइन नामक इस कंपनी ने सोविएत यूणियन को सपस्प्रोगराम में मदद करने के लिए बनाय गया धा 1994 में इसे सेवा से हटा दिया गया पर 2001 में इसे वापस सेवा में सामिल किया गया इस दोस्तो वीडियो में देखने पर ये काफी छोटा लग रहा होगा लेकिन ये मसीन साइज में काफी जादा बड़ा है इसमें 216 सिलेंडर भी इंजन का यूज किया गया है जो 4000 होर्थ पाउर पर काम करता है इस मसीन को ओपरेट करने के लिए 20,000 लीटर डीजल की जरुरत पर इसके बकेट का वोल्यूम 15,000 क्यूबिक फीट है जो की बहुत जादा बड़ा है दोस्तो ये मसीन हाई क्वालिटी डूरेबल मेटरियल से बनाए गया है जो काफी रिये लेवल एन हाई प्रोडेक्टिव होता है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आपको इन में से सब तके लिए धनिवाग